हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और आज बेटा हम कर रहे हैं हमारी सेकंड क्लास की इंग्लिश का टेंथ चैप्टर Little bird. तो देखो सबसे पहले पिक्चर देखते हैं। बर्ड्स की पिक्चर दी हुई है ना, तो ये क्या है? क्रो यानी कि कोवा। और ये, ये तो स्पैरो है, चिड़िया है ना। ये क्या है? पैरट, पैरट मीन्स तोता। और ये क्या है? पीजन, पीजन मीन्स कबूतर। तो यहाँ पे यही इसके बारे में कुछ क्वेश्चन पूछ रखे हैं। तो ये क्या पूछ रखा है? Name the birds see in the picture given above. इसमें पिक्चर में जो बर्ड्स दे रखे हैं उनके नाम हमने पता कर लिए हैं, है ना। Where does do birds live, ये कहाँ पे रहते हैं? कोई पेड़ पे रहता है, कोई घरों में घोंसले बनाता है, है ना। और which bird do you like the most and why, कौन सा बर्ड तुम्हें सबसे अच्छा लगता है, सबसे ज़्यादा पसंद है कौन सा? ज़्यादातर बच्चे तो पैरट को पसंद करते हैं ना, क्योंकि उसका कलर बहुत अच्छा है, है ना। और वैसे भी उसकी आवाज़ ज़्यादातर लोग तोता ही पसंद करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो अपने पास देखो एक पेड़ है, उस पे ये बर्ड बैठा हुआ है, दो बच्चे यहाँ पे नीचे खड़े हैं पिक्चर में। तो एक पोएम है, इसको रीड करते हैं। Little bird, little bird, fly around, up the sky, down to the ground. तो यहाँ पे कह रहे हैं छोटे पक्षी छोटे पक्षी फ्लाई अराउंड, उड़ो ऊपर, अप टू द स्काई आसमान में ऊपर, down to the earth ground और जमीन में नीचे, नीचे ऊपर आप गोल गोल उड़ते रहो, सारे कहीं छोटा पक्षी उड़ रहा है। Little bird, little bird, flap your wings, open your beak and sweetly sing. छोटे पक्षी छोटे पक्षी अपने पंख फड़फड़ाओ। फड़फड़ाना होता है ना, फ्लैप मीन्स होता है फड़फड़ाना, विंग्स मीन्स पंख, ओपन योर बीक अपनी चोंच खोलो, बीक मीन्स होता है चोंच, एंड स्वीटी सिंग और मीठा मीठा गाना गाओ। पक्षी की आवाज़ चाहे का चाहने की अच्छी लगती है ना, तो यही कह रहा है यहाँ पे। Little bird, little bird, fly to your nest. छोटे पक्षी छोटे पक्षी अपने घोंसले तक उड़ जाओ। फ्लाई मीन्स उड़ना और नेस्ट मीन्स घोंसला। Now it is time to take a rest. अब समय हो गया है रेस्ट करने का, इसलिए अपने घोंसले में उड़ जाओ, ठीक है। अब बेटा इसके कुछ वर्ड मीनिंग है, हम जान लेते हैं। तो यहाँ पे देखो बर्ड, बर्ड मीन्स क्या होता है? पक्षी। अराउंड चारों तरफ, डाउन नीचे, विंग्स पंख, फ्लाई उड़ना, फ्लैप फड़फड़ाना, नेस्ट घोंसला, बीक चोंच, रेस्ट, रेस्ट मीन्स आराम। इनके अलावा भी अगर और कोई ऐसे वर्ड हैं जिनके मीनिंग आपको नहीं आते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख देना। चलिए अब कर लेते हैं अपनी एक्सरसाइज। देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, read the following sentences and write T for true and F for false. ये कुछ सेंटेंस दे रखे हैं, अगर वो राइट हैं मतलब ट्रू हैं तो टी लिख देना और फॉल्स है तो एफ लिख देना। The little bird flies around, true है कि फॉल्स है? ट्रू है, इसलिए हमने यहाँ पे टी लिख दिया है। Birds can not go up in the sky, पक्षी आसमान में नहीं उड़ सकता, नहीं उड़ सकता, उड़ सकता है, इसलिए ये गलत है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया है F. Birds flap its wings, पक्षी पंख फड़फड़ाता है, पंख फड़फड़ाता है, बिल्कुल फड़फड़ाता है, तो इसलिए हमने यहाँ पे टी लिख दिया क्योंकि ये सही है, ट्रू है। Little birds we too can fly in the sky, छोटे पक्षियों की तरह हम भी आसमान में उड़ सकते हैं। उड़ सकते हैं क्या? नहीं उड़ सकते, इसलिए ये फॉल्स है, एफ लगा दिया हमने। Bird takes rest in the nest, पक्षी घोंसले में आराम करते हैं, घोंसले में करते हैं ना, बिल्कुल ठीक है ये, तो यहाँ हमने लिख दिया टी यानी कि ट्रू। चलो इसके क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। Answer the following questions. Where does the little bird fly? आसमान कहाँ उड़ता है? इन द स्काई। वैसे पूरा अगर हम लिखेंगे तो यहाँ लिख देंगे the little bird fly in the sky, flies in the sky, या सिर्फ इतना ही लिख सकते हो in the sky. Does a bird have beak? क्या एक पक्षी के चोंच होती है? बिल्कुल होती है पक्षियों के चोंच, तो यहाँ हमने लिखा है yes. Where does the bird take rest? कहाँ पे रेस्ट करता है bird? Bird take rest in the nest, यहाँ इतना ही लिख सकते हैं, इन द नेस्ट। ठीक है, तो बेटा आज की वीडियो में इतना ही करेंगे, अगला हम करेंगे अपनी अगली वीडियो में। Thank you.